हेलो दोस्तों, मेरा नाम सुधांशु मौर्य है और मैं आपका Final Class में स्वागत करता हूँ। आज हम भारतीय संविधान की अनुसूचियाँ पढ़ेंगे। दोस्तों, अनुसूची एक में उनतीस राज्यों तथा सात केंद्र शासित प्रदेशों के नाम तथा उनके राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा दिया गया है। क्या है? उनतीस राज्यों तथा सात केंद्र शासित प्रदेशों का नाम। इसे हम ऐसे याद करेंगे, जब भी हम किसी से मिलते हैं या कोई किताब पढ़ते हैं या किसी स्थान पर जाते हैं तो हमें सबसे पहले वहाँ का नाम पता करना होता है। हम सबसे पहली चीज़ क्या जानना चाहते हैं? उस चीज़ का नाम। तो अनुसूची एक में उनतीस राज्यों तथा सात केंद्र शासित प्रदेशों का नाम का उल्लेख किया गया है। दोस्तों, अगर भारत के राज्य क्षेत्र में कोई नया राज्य बनाया जाता है तो किस अनुसूची में परिवर्तन करना आवश्यक होगा? वो है अनुसूची एक। मान लीजिए कोई नया राज्य बनाया जा रहा है तो उसकी एंट्री इस अनुसूची में की जाएगी। इसी एंट्री को क्या कहा जाएगा? संविधान संशोधन करके उसमें परिवर्तन किया जाएगा। आइए अनुसूची दो देखते हैं। दोस्तों, दूसरी अनुसूची में वेतन भत्ते और पेंशन का प्रावधान किया गया है। दोस्तों, अभी तक जिन लोगों ने Final Class चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके पास ऐसे ही अच्छे video पहुंचते रहें। आइए अनुसूची दो देखते हैं, वेतन भत्ते पेंशन। अनुसूची दो में संवैधानिक पदों पर बैठे हुए बड़े-बड़े पदाधिकारी जैसे राष्ट्रपति, राज्यपाल, लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, राज्य राज्यसभा के सभापति एवं उपसभापति, विधानसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, विधान परिषद के सभापति एवं उपसभापति, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक जिसे सीएजी भी कहते हैं, इनके वेतन भत्ते और पेंशन का प्रावधान कहाँ मिलता है? अनुसूची दो में। आइए अनुसूची तीन देखते हैं। यहाँ पर शपथ या प्रतिज्ञान दिया गया है। यहाँ एक फॉर्मेट दिया गया है कि कोई भी व्यक्ति जैसे संघ का मंत्री होगा वो किस तरह की शपथ लेगा या कैसा प्रतिज्ञान लेगा। शपथ और प्रतिज्ञान में ये अंतर है, शपथ आस्तिक व्यक्ति लेता है। शपथ कौन लेगा? आस्तिक लेगा। और प्रतिज्ञान कौन लेगा? नास्तिक लेगा। ठीक, शपथ लेने वाला क्या कहेगा? मैं ईश्वर आगे डैश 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 को साक्षी मान के, ठीक। और प्रतिज्ञान लेने वाला, मैं प्रतिज्ञान लेता हूँ कि इस तरीके से वो शपथ लेंगे।
ठीक, आइए तीनों चीज़ों को फिर से कनेक्ट करते हैं। ज़्यादा सबसे पहले अनुसूची में क्या है? नाम है। दूसरी अनुसूची में वेतन भत्ते पेंशन और तीसरी अनुसूची में शपथ। पहली अनु में नाम, ये आपको याद हो गई। दूसरे और तीसरे को कैसे याद रखेंगे? आप देखेंगे इस तरह के पदों पर ज़्यादातर नेता लोग बैठते हैं, तो वो सबसे पहले क्या कर रहे हैं? वो वेतन ले रहे हैं, पैसा ले रहे हैं, फिर उसके बाद शपथ खा रहे हैं। आप इस तरीके से चीज़ों को कनेक्ट कर सकते हैं। पहले क्या लिया? वेतन लिया, फिर शपथ ली, फिर उसके बाद आगे कोई काम करते हैं। हाँ, एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, अनुसूची तीन में राष्ट्रपति की शपथ का उल्लेख नहीं है। ठीक, अनुसूची तीन में राष्ट्रपति की शपथ का उल्लेख नहीं है। ये कहाँ पर है? ये अनुच्छेद साठ में इसका उल्लेख मिलेगा। अनुसूची तीन में राष्ट्रपति की शपथ या प्रतिज्ञान का उल्लेख नहीं किया गया है, ये अनुच्छेद साठ में आपको ये मिलेगा। आइए हम अनुसूची चार की ओर चलते हैं। अनुसूची चार में राज्यों का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व, किस चीज़ का उल्लेख किया गया है? राज्यों का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व। राज्यसभा में किस राज्य से कितनी सीटें हैं उसका उल्लेख कहाँ मिलेगा? अनुसूची चार में। यहाँ पर आपको याद रखना है, सबसे ज़्यादा जो सीटें हैं वो उत्तर प्रदेश से हैं। पूछी जाती है, कोई भी पेपर आप उठा के देखेंगे प्रीवियस पेपर, वहाँ पे आपको मिलेगा सबसे ज़्यादा सीटें कहाँ से हैं? इकतीस यूपी से, महाराष्ट्र उन्नीस, तमिलनाडु अट्ठारह, वेस्ट बंगाल सोलह, कर्नाटका बारह, आंध्र प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश ग्यारह। इन तीनों को अलग कलर से मैंने किया है, आप देख सकते हैं कि ग्यारह क्वेश्चन में पूछा जाता है कि किन जगहों पे ग्यारह सीटें हैं, इनमें से किन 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 जगहों पे ग्यारह सीटें हैं। चार राज्य दे देगा और तीन आंध्र प्रदेश, गुजरात और मध्य प्रदेश होंगे, बाकी एक चौथा होगा। तो आपको तीन मारना है या इनमें से किसमें नहीं होगा ये दे दिया जाएगा। उड़ीसा, राजस्थान में दस हैं, केरला में नौ हैं, तेलंगाना, असम, पंजाब में सात हैं, झारखंड में छः, हरियाणा, छत्तीसगढ़ में पाँच, जम्मू कश्मीर में चार और दिल्ली और पुडुचेरी, दिल्ली और पुडुचेरी दो ही केंद्र शासित प्रदेश हैं जहाँ पे राज्यसभा में प्रतिनिधित्व दिया गया है। बाकी पाँच केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह, दमन दीव, लक्षद्वीप, चंडीगढ़ चंडीगढ़, दादरा नागर हवेली, इसमें क्या है? जीरो सीटें हैं।
ठीक तो दिल्ली और पुडुचेरी, दिल्ली से तीन और पुडुचेरी से एक। ठीक, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड से तीन तीन सीटें हैं और मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय, सिक्किम, नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा और पुडुचेरी से एक सीटें हैं। अब देखते हैं कि हमारी राज्यसभा में कुल कितनी पॉसिबल सीटें हैं। मैक्सिमम पॉसिबल सीट है 250 ठीक, लेकिन उसमें अभी करंट में कितनी सीटें हैं? 245 233 सीटें पे 233 सीटों पे निर्वाचन होता है और 12 सीटों जिनमें लिटरेचर, साइंस, आर्ट और सोशल सर्विसेज, साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा के क्षेत्र से 12 सीटों पे राष्ट्रपति नामांकन करता है या मनोनीत करता है, सॉरी मनोनीत करता है। 12 सीटों पे राष्ट्रपति मनोनीत करता है, जैसे सचिन तेंदुलकर, रेखा या इस तरह के जो भी हैं। आपको हमेशा ध्यान देना होगा, न्यूज़ में आता रहता है कि अभी इनको राज्यसभा में मनोनीत किया गया है। आप करंट के हिसाब से वो क्वेश्चन देख सकते हैं, वो पेपर में पूछे जाते हैं। तो पहली अनुसूची नाम, दूसरी वेतन भत्ता पेंशन, तीसरी शपथ, चौथी राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व। मैं बार बार रिपीट इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए। आइए पांचवी अनुसूची देखते हैं। पांचवी अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन तथा नियंत्रण के बारे में उल्लेख है। और ये कहाँ पे उपबंध है? अनुच्छेद दो सौ चौवालीस एक में भी इसका उपबंध मिलेगा। अनुसूचित क्षेत्र क्या है जिन्हें राष्ट्रपति अपने आदेश द्वारा अनुसूचित क्षेत्र के रूप में घोषित करे। ठीक, इसके बारे में काफ़ी डिटेल है, मैं कभी और अनुसूचित क्षेत्र पे पूरा का पूरा video बनाऊंगा। बहुत कुछ है वहाँ पे, बहुत सारे नियम हैं। तो अनुसूचित क्षेत्र ऐसी चीज़ है, मान लो आदिवासी इलाका है और वहाँ पे आप सामान्य नियम कानून नहीं लगा सकते हैं, तो उनके अपने नियम हैं, वो अपने तौर तरीके मानते हैं और वहाँ पे सामान्य नियम लगाने पे क्या होगा, आपस में आ, लड़ाई होगी, झगड़ा होगा, जो भी एडमिनिस्ट्रेशन है और वहाँ के लोकल लोग हैं, तो उनकी अपनी मान्यताओं को चलने देने के लिए क्या है, अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन तथा नियंत्रण का अलग से उपबंध किया गया है। ये अनुसूची पाँच में है।
अनुसूची छः में क्या है? असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उपबंध करता है। देखो, देखिए, दोनों चीज़ों में काफ़ी कुछ समानता मिलेगी अनुसूची पाँच में अनु, और अनुसूची छः में। अनुसूची छः किन किन राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उपबंध करता है? असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। खूब ढेर सारे सवाल बने पड़े हैं इस पे कि किन किन राज्य, अनुसूची छः में कौन कौन से राज्यों का उल्लेख है? असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम या कोई चौथा राज्य दे दिया, निम्न में से अनुसूची छः में से छः से कौन संबंध नहीं रखता, इस तरह के ढेर सारे सवाल आपको मिलेंगे। तो आपको क्या याद रखना है? असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के जनजातीय क्षेत्रों का प्रशासन तथा नियंत्रण, दोनों अनुसूची जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन तथा नियंत्रण के बारे में बात करती हैं। ठीक, आइए हम चलते हैं सातवीं अनुसूची पे। सातवीं अनुसूची स से सात, स से शक्तियों का बंटवारा क्या है? शक्तियों के बंटवारे के बारे में है। हमारे देश में अलग अलग शक्तियाँ विद्यमान हैं, जैसे केंद्र, राज्य और भी हैं, स्थानीय संस्थाएँ हैं। तो ये कौन-कौन सी शक्तियों का प्रयोग कैसे कैसे करेंगे, इसका उल्लेख कहाँ मिलेगा हमें? अनुसूची सात में। अनुसूची सात में सबसे पहले आता है संघ सूची। संघ सूची यानी जिन ऐसी सूची, ऐसी लिस्ट जिसमें दिए गए विषयों पर केंद्र सरकार नियम बना सकती है। अनुसूची राज्य सूची में ऐसे विषय दिए गए हैं जिन पे राज्य सरकार नियम बना सकती है। और समवर्ती सूची, समवर्ती सूची क्या है? जिसमें केंद्र और राज्य दोनों नियम बना सकते हैं, इसे समवर्ती सूची कहते हैं। और समवर्ती सूची का प्रावधान कहाँ से लिया गया? ऑस्ट्रेलिया से लिया गया। ध्यान देंगे, संघ सूची जो जिन पे केंद्र सरकार नियम बना सकती है, राज्य सूची जिन पे राज्य सरकार नियम बना सकती है, समवर्ती सूची इस पे केंद्र और राज्य दोनों नियम बना सकते हैं। अगर राज्य का नियम पहले से प्रभावी है और सेम विषय पे, समवर्ती सूची के सेम विषय पे केंद्र सरकार नियम बनाती है तो केंद्र सरकार का नियम प्रभावी हो जाएगा और उसी दिन से राज्य सरकार का नियम निष्प्रभावी हो जाएगा।
इस तरह के प्रश्न आपको खूब मिलेंगे। तो अनुसूची सात में संविधान लागू होते समय कितने विषय थे संघ सूची में? सत्तानवे विषय थे। और अभी कितने हैं? सौ विषय पेपर में पूछा गया है। राज्य सूची में कितने विषय थे? छाछठ थे। अभी कितने हो गए? इकसठ। यहाँ से पाँच को निकाल करके राज्य सूची से कहाँ ला दिया गया है? पाँच पाँच विषयों को समवर्ती सूची में। ठीक है, आइए हम देखते हैं इनकी लिस्ट। यहाँ मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं या लिस्ट में जो टॉपिक हैं उनको मैंने दिया है। जैसे सेना हुआ, सेना संघ सूची के विषय में आता है रक्षा, युद्ध, विदेशी मामले, रेल, राष्ट्रीय राजमार्ग, यूएनओ, सीबीआई, डाक, बचत, परमाणु ऊर्जा, नागरिकता, संचार, मुद्रा मुद्रा मतलब करेंसी, आरबीआई, बैंकिंग, बीमा, स्टॉक एक्सचेंज, पेटेंट, पाटों और मापों के मानक तय करना। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये मानक तय करने के बारे में है और बाट माप आपको समवर्ती सूची में भी मिलेगा। साथ में आयकर, इनकम टैक्स केंद्र का विषय है, निगम कर किसका है? केंद्र सरकार का विषय है। राज्य सूची में लोक व्यवस्था, पुलिस, रेलवे पुलिस, रेलवे केंद्र सूची या संघ सूची का विषय है और रेलवे पुलिस किसका है? राज्य सूची का विषय है। स्थानीय शासन, स्थानीय शासन जैसे पंचायत, नगर पालिका, ये सारी चीज़ें क्या आती हैं? स्थानीय शासन। इसका उल्लेख कहाँ है? राज्य सूची के विषय में है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, हमेशा सवाल पूछा गया है। लोक स्वास्थ्य और स्वच्छता, मादक पेय, शमशान और कब्रिस्तान, कृषि, कृषि आय पर कर, पशुधन का परिरक्षण, मत्स्य, खान और खनिज। राज्य लोक सेवाएँ, भूमि और गृह कर। हाउस टैक्स आपका कौन आपसे वसूल करता है? वो राज्य सरकार वसूल करती है। मनोरंजन कर, मनोरंजन कर जब आप मूवी देखने जाते हैं, जो टिकट पे टैक्स कलेक्ट किया जाता है वो कौन करता है? राज्य सरकार लेती है। जल, सिंचाई, नहरें, जल निकास, तटबंध, जल भंडारण और जल शक्ति, ये किसका विषय है? ये राज्य सूची का विषय है। इस पर राज्य सरकार नियम बनाती है। समवर्ती सूची जिस पे दोनों नियम बनाते हैं और अगर राज्य का नियम है उसी विषय पर केंद्र सरकार नियम बनाती है तो राज्य सरकार का विषय नियम उसी दिन से निष्प्रभावी हो जाएगा जिस दिन केंद्र सरकार उस पर नियम बनाती है। तो यहाँ पर क्या क्या है? कौन कौन से मुख्य बिंदु हैं? वह है दंड विधि, दंड प्रक्रिया संहिता के विषय, विवाह और विवाह विच्छेद, शादी और डाइवोर्स, न्यास और न्यासी यानी ट्रस्ट और ट्रस्टी, श्रमिक कल्याण श्रमिक कल्याण से संबंधित विषयों पर राज्य और केंद्र दोनों नियम बनाते हैं। संक्रामक रोग, जन्म मरण, सांख्यिकी, जो पैदा होना और मरने का जो भी डेटा कलेक्ट किया जा सकता है, ये कौन करता है? दोनों करते हैं। कीमत नियंत्रण, आप देखेंगे मार्केट में प्राइसें तेज़ी से बढ़ रही हैं तो ये राज्य सरकार भी कंट्रोल कर सकती है और केंद्र सरकार भी कंट्रोल कर सकती है। कारखाने, विद्युत, समाचार पत्र, ये भी समवर्ती सूची का विषय। हाँ, बयालीसवें संविधान संशोधन से जो पाँच विषय राज्य सूची से समवर्ती सूची में लाए गए वो कौन कौन से थे? शिक्षा, एजुकेशन को कहाँ ला दिया गया? समवर्ती सूची में ला दिया गया। वन, जंगल, वन्य जीव और पक्षियों का संरक्षण, नाप तौल। देखिए, नाप तौल या बाटों का माप के मानक तय करना किसका विषय है? केंद्र का। लेकिन नाप तौल क्या है? समवर्ती सूची का विषय है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अलावा सभी न्यायालय, न्यायालयों का गठन विषयों का राज्य सूची से समवर्ती सूची के अंतर्गत कर दिया गया है। आप इसे देख लेंगे, पाँच पॉइंट कौन कौन से हैं। ये राज्य सूची से समवर्ती सूची में लाए गए कब? बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। तो स से सात, स से शक्तियाँ, शक्तियों का बंटवारा कितनी सूचियाँ हैं? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। संघ सूची में कितने विषय थे? संविधान लागू होते समय सत्तानवे विषय थे। अभी कितने हैं? सौ विषय हैं। कुछ जगहों पे निन्यानवे लिखा है वो गलत है, एक सौ एक लिखा है वो गलत है फिलहाल आज की डेट में। राज्य सूची में छाछठ थे, पाँच कम करके कहाँ ला दिए गए? समवर्ती सूची में ला दिए गए। अभी इकसठ हैं। और समवर्ती सूची में सैंतालीस थे, अभी कितने हैं? बावन हैं। अब एक सवाल उठता है कि अगर किसी ऐसे बिंदु पर जो आकस्मिक रूप से आ जाए और जो इनमें ना दिया हो, इन विषयों के अंतर्गत ना दिया हो, उन पे नियम बनाना हो तो वो किसके अंतर्गत जाएगा? वो जाएगा अवशिष्ट शक्ति के रूप में केंद्र के पास।
अवशिष्ट शक्तियाँ क्या हैं? ऐसे विषय जो यहाँ पर नहीं दिए गए हैं, इनके अलावा कोई भी विषय उस पर सब नियम बनाने का अधिकार किसके पास है? केंद्र सरकार के पास। किसके तहत? अवशिष्ट शक्ति के अधीन। और अवशिष्ट शक्तियाँ कहाँ से ली गई? कनाडा से ली गई। अवशिष्ट शक्तियों का प्रावधान कहाँ से किया गया? कनाडा से। सवाल खूब पूछा है, आप देखिए। और समवर्ती सूची कहाँ से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया से। ठीक, आगे चलते हैं। आठवीं अनुसूची, मोस्ट इंपॉर्टेंट अनुसूची। और यहाँ क्या है? भाषा। आठवीं अनुसूची भाषा, रट डालिए। सिर्फ इतना ही SSC और BANK और रेलवे में बहुत बार पूछा है। आठवीं अनुसूची किससे संबंधित है? आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएँ हैं? संविधान लागू होते समय आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख था? खूब पूछा है। तो आठवीं अनुसूची भाषा से संबंधित है। आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख है? आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं का उल्लेख है। संविधान लागू होते समय 14 भाषाएँ थीं। फिर समय समय पर तीन बार में आठ भाषाएँ और जोड़ी गई और अभी कुल 22 भाषाएँ हैं। तो संविधान लागू होते समय कौन कौन सी भाषा थी? असमिया, उड़िया, उड़िया की जगह उड़िया थी और इसे छियानवेवें संविधान संशोधन, छियानवे नाइन्टी सिक्स्थ संविधान संशोधन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2011 द्वारा उड़िया कर दिया गया। उड़िया की जगह उड़िया कर दिया गया। तीसरी भाषा उर्दू, कन्नड़, कश्मीरी, गुजराती, तमिल, तेलुगु, पंजाबी, बंगला, मराठी, मलयालम, संस्कृत, हिंदी। यहाँ आपको एक भाषा नहीं दिखेगी, इंग्लिश। सवाल पूछा है क्या इंग्लिश संविधान की आठवीं अनुसूची में है? नहीं, आठवीं अनुसूची में इंग्लिश नहीं है। भोजपुरी है? नहीं। राजस्थानी है? नहीं। तो इस तरह से आप इन भाषाओं को एक बार देख लेंगे और याद कर लेंगे कि कौन सी भाषाएँ हैं और कौन सी नहीं हैं। आइए कब कब और कौन सी भाषा जोड़ी गई उसे देखते हैं। सबसे पहली जो भाषा जोड़ी गई वो थी सिंधी, और इसे जोड़ा कब गया? उन्नीस सौ सड़सठ में। और कौन से संविधान संशोधन द्वारा? इक्कीसवें संविधान संशोधन द्वारा सिंधी को जोड़ा गया है। तो कैसे याद करेंगे? स से सड़सठ और स से सिंधी। उन्नीस सौ सड़सठ में सिंधी को जोड़ा गया। एक भाषा थी। अगली बार तीन भाषाओं को जोड़ा गया।
कब? उन्नीस सौ बानवे में। कौन सा संविधान संशोधन? इकहत्तरवां संविधान संशोधन। इसके तहत तीन भाषाएँ जोड़ी गई, कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली। कौन कौन सी? कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली। ठीक, इसके लिए आप ट्रिक भी यूज़ कर सकते हैं, फनी ट्रिक है, कमीनी। इससे आपको हमेशा याद रहेगा, भूलेंगे नहीं। क्या? कमीनी। कब जोड़ी गई? उन्नीस सौ बानवे में। और इसका संविधान संशोधन कौन सा था? इकहत्तरवां। क से कोंकणी, म से मणिपुरी, न से नेपाली, कमीनी। अब आइए देखते हैं हम चौथी, तीसरी बार जो भाषाएँ जोड़ी गई वो कब जोड़ी गई? 2003 में। कौन सा संविधान संशोधन था? बानवेवां। इसमें चार भाषाएँ जोड़ी गई। खूब ढेर सारे सवाल हैं कि चार भाषाएँ कब जोड़ी गई 2003 में। कौन सा संविधान संशोधन था? बानवेवां संविधान संशोधन था। कौन कौन सी भाषाएँ जोड़ी गई? वो निम्न में से कौन सी भाषा बानवेवीं संविधान संशोधन के द्वारा नहीं जोड़ी गई? चार ऑप्शन में इनमें से एक कोई गायब करके दूसरी भाषा दे दे। तो आपको याद रखना है बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली, चार भाषाएँ जोड़ी गई बानवेवें संविधान संशोधन द्वारा। यहाँ पे एक ट्रिक बनती है, आइए हम देखते हैं। B D M S, sorry video shift हो गया। B D M S, B D M S BODMAS आपने पढ़ा है, bracket open divide multiple subtract, तो बॉडमास से आप इसे याद कर सकते हैं। B for Bodo, D for Dogri, M for Maithili, S for Santhali, B D M S. इसे आप याद कर सकते हैं। इसे शॉर्ट में आप बॉडमास बोल लीजिए। तो बोड, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली चार भाषाएँ कब जोड़ी गई? 2003 में। और संविधान संशोधन उन बानवेवां संविधान संशोधन। या फिर जो कंप्यूटर के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए है D B M S, database management system. वो पढ़ते ही पढ़ते हैं, उनकी बुक ही होती है डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, वहाँ से वो भी इसे कनेक्ट कर सकते हैं। बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली। और एक और ट्रिक यहाँ पे आ रही, संविधान संशोधन की हमेशा पूछी जाती है। तो आप देखेंगे 21 प्लस इकहत्तर नाइन्टी टू आ रहा है। इन्हें सम करने पे क्या आ रहा है? 21 और इकहत्तर को जोड़ने पर क्या आ रहा है? नाइन्टी टू। तो अगर आप इसमें डेटा में कंफ्यूज हों तो twenty one plus seventy one equal to ninety two. संविधान संशोधन आप भूलेंगे नहीं, तीनों का तीन संविधान संशोधन आप नहीं भूलेंगे अगर ये याद रखते हैं तो। इक्कीस, इकहत्तर और बानवे इनको जोड़ने पे ऐसी डिजिट आ रही है। आइए अनुसूची नौ देखते हैं। अनुसूची नौ भू सुधार और जमींदारी उन्मूलन से संबंधित थी और इसमें इससे संबंधित अधिनियम और विनियम दिए गए हैं। इसे याद करने के लिए आप क्या कर सकते हैं? हाँ, एक चीज़ और ध्यान देना है, संविधान लागू होते समय कुल आठ अनुसूचियाँ थीं। संविधान लागू होते समय कुल कितनी अनुसूचियाँ थीं? टोटल आठ अनुसूचियाँ थीं। संविधान लागू होने के बाद समय समय पर चार और अनुसूचियाँ जोड़ी गईं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं। कौन कौन सी? नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं। आज की डेट में कितनी अनुसूचियाँ हैं? बारह। तो नौवीं अनुसूची जो जोड़ी गई वो आठ के बाद एक थी, यानी आठ के बाद पहली थी, आठ के बाद पहली। और इसे कौन से संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया? प्रथम संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया। और जोड़ने का वर्ष क्या था? उन्नीस सौ इक्यावन। ये डेटा मैं इसलिए फोकस कर रहा हूँ इन इन पर क्योंकि ये सीधे सीधे सवाल हैं और ये सवाल आपके पेपर में आए हुए हैं। फिर सवाल उठता है कि नौवीं अनुसूची में क्या है? आ, हम जब इतिहास पढ़ते हैं तो हमें जमींदारी प्रथा के बारे में पता चलता है। ज़मीन किसानों के पास ज़मीन नहीं थी और जब जो खेती नहीं करते थे उनके पास ज़मीन हुआ करती थी। तो किसान एक बंधुआ मजदूर की तरह काम करता। तो ज़मीनों को बड़े बड़े टुकड़ों को छोटे छोटे टुकड़ों में क्या करके लोगों में बांटा गया। जमींदारी प्रथा का उन्मूलन किया गया, किसानों को ज़मीनें दी गईं। यही क्या था? जमींदारी उन्मूलन का उन्मूलन। ये हर राज्य में अलग अलग नियम बनाए गए, उनको कल बनाए गए। आज की डेट में इसमें दो सौ चौरासी एंट्री है, दो सौ चौरासी एंट्री नौवीं अनुसूची में। और कुल कितने हैं टोटल? दो सौ बयासी नियम हैं नौवीं अनुसूची में। तो सोचिए कितनी जगह और कितने तरह के नियम बनाए गए होंगे जमींदारी उन्मूलन को ख़त्म करने के लिए। अब यहाँ सवाल उठता है, क्या अनुसूची नौ में जो भी विषय दिए गए हैं, जो भी कानून हैं, उनके खिलाफ कोर्ट में जाया जा सकता है या नहीं। काफ़ी पहले तक तो नहीं जाया जा सकता था, लेकिन 2007 में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया कि अगर मूल अधिकारों का हनन होता है तो उस आधार पे अनुसूची नौ के तहत विषयों पर आप कोर्ट जा सकते हैं। इससे पहले तक आप इन विषयों पर कोर्ट नहीं जा सकते थे। नियम बन गया तो बन गया, वही नियम फॉलो होगा। आइए अनुसूची दस पर चलते हैं। अनुसूची दस, दस से दस, दस से दल बदल संबंधी प्रावधान। खूब पूछा गया सवाल है। अनुसूची दस में क्या है? दल बदल संबंधी प्रावधान है। अब आठ अनुसूची के बाद ये दूसरे नंबर पे है कि नहीं? ठीक, इससे ट्रिक मिलती एट प्लस टू। संविधान लागू होते समय आठ अनुसूचियाँ थीं, उसमें दो और जोड़ देने पे क्या आता है? दस आता है। ठीक, ये एक ट्रिक बन रही है इसलिए मैंने ऐसा किया है। और कौन सा संविधान संशोधन था? बावनवा संविधान संशोधन था। कब आया? उन्नीस सौ पचासी में आया। तो eight plus two equal to ten, fifty two, पाँच दूनी दस होता है। और एट्टी फाइव, एट एट और फाइव, ये नीचे आ जा रही है डिजिट। ये दिमाग में कनेक्ट हो इसलिए मैंने चीज़ें ऐसे बनाई हैं ताकि आप इन्हें भूलें नहीं। क्या क्या है? एट प्लस टू टेन, बावनवा संविधान संशोधन और उन्नीस सौ पचासी, एट फाइव एट्टी फाइव। दल बदल संबंधी प्रावधान दिए गए हैं। होता क्या था कि आ, लोग अपनी पार्टी से चुनाव तो लड़ते थे, लेकिन पार्टी हार जाने पर वो दल बदल करके दूसरी पार्टी में चले जाते थे। इससे सांसदों विधायकों की खरीद फरोख्त बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी और इस चीज़ को रोकने के लिए क्या किया गया, दल बदल संबंधी प्रावधान बना दिया गया। और अगर आप अपनी पार्टी से टूट के दूसरी पार्टी में जाते हैं जीतने के बाद, तो आपकी सदस्यता, संसद सदस्यता या राज्य विधान परिषद या विधानसभा की जो सदस्यता है उसे आपको निष्कासित कर दिया जाएगा या निहर्य कर दिया जाएगा। ठीक, और इसमें एक और संविधान संशोधन हुआ, वो है इक्यानवेवां संविधान संशोधन। इसके द्वारा जो 2003 में हुआ, इक्यानवेवां संविधान संशोधन 2003 में हुआ। इसके द्वारा केंद्र और राज्यों में मंत्रिपरिषद के आकार को 15 परसेंट जितनी सदस्य संख्या है, मान लीजिए लोकसभा की सदस्य संख्या तीन सौ है तो उसके पंद्रह परसेंट से अधिक मंत्री नहीं बन सकते। ऐसा क्यों किया गया था? क्योंकि छोटी छोटी पार्टियों से समर्थन प्राप्त करने के लिए उन्हें मंत्री पद दे दिया जाता था, जिससे नुकसान होता था, बहुत सारे मंत्री पद बन जाते थे और क्या होता था कि हर कोई मंत्री बना घूम रहा है। तो उसे रोकने के लिए इक्यानवेवां संविधान संशोधन 2003 में लाया गया और जिसमें 15 परसेंट कुल सदन की कुल सदस्य संख्या का 15 प्रतिशत इससे ज़्यादा मंत्रियों की संख्या नहीं हो सकती। ठीक, ये कौन सा संविधान संशोधन है? इक्यानवेवां संविधान संशोधन। ये अनुसूची दस से संबंधित है, इसलिए मैंने यहाँ बता दिया। आइए अनुसूची ग्यारह पे चलते हैं। अनुसूची ग्यारह, पंचायतें। आप पंचायती राज के बारे में देश में हमेशा से, चाहे आप गांधी जी को देखेंगे या पहले से गाँवों का उल्लेख मिलेगा, पंचायत मिलेगा, पंच परमेश्वर मिलेंगे, कहानियों में हर जगह मिलेगा। तो स्थानीय शासन को बढ़ावा देने के लिए अनुसूची ग्यारह लाई गई और उसमें पंचायतों की वैधता सुनिश्चित की गई। इस अनुसूची ग्यारह में क्या है? पंचायती राज संस्थाओं की शक्तियाँ, प्राधिकार व जिम्मेदारियों का उल्लेख किया गया है। इसका भाग क्या है? संविधान अनुच्छेद, अनुसूची और भाग से मिलकर बना है। तो भाग नौ में किसका उल्लेख है? पंचायतों का उल्लेख है। संविधान लागू होते समय जो अनुच्छेद था पंचायतों से संबंधित और जो अभी भी है वो अनुच्छेद चालीस है, जिसमें पंचायतों का उल्लेख किया गया है। और अनुसूची ग्यारह के अंतर्गत जो अनुच्छेद हैं वो दो सौ तिरालीस, दो सौ तिरालीस का और दो सौ तिरालीस, दो सौ तिरालीस का से रा तक इसका उल्लेख मिलता है पंचायतों का। यहाँ ये कब लाया गया? तिहत्तरवें संविधान संशोधन, seventy third constitutional amendment 1992। कुछ बुक्स में 1993 दिया गया है, कंफ्यूज नहीं होंगे। 1993 में ये क्या हुआ? लागू हुआ। लेकिन जब संविधान संशोधन अधिनियम पूछेगा तो कौन सा? उन्नीस सौ बानवे। और यहाँ पे भी हम ट्रिक देखेंगे, क्या है? एट प्लस थ्री को क्या कह सकते हैं? ग्यारह। आठ प्लस तीन ग्यारह। और यहाँ पे तिहत्तर, तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब आया? उन्नीस सौ बानवे में। और कब लागू हुआ? उन्नीस सौ तिरानवे में। कितने विषय दिए गए? उनतीस विषय दिए गए।
कितने विषय दिए गए पंचायतों को जिन पे वह अपना काम कर सकते हैं, जिस पर निर्णय ले सकते हैं, उनतीस विषय। यहाँ पे देखेंगे 92 को 92 है और यहाँ ट्वेंटी नाइन है। दोनों का क्रम उलट देने पे दूसरी डिजिट मिल रही है। नाइन टू को चेंज करने पे टू नाइन मिल रहा है, ठीक। इसे कनेक्ट कर सकते हैं कि कितने विषय पंचायतों को उनतीस विषय दिए गए। कब आया? नाइन्टी नाइन कब, कौन से संविधान संशोधन द्वारा? उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। कौन कौन से अनुच्छेद हैं? अनुच्छेद चालीस संविधान लागू होते समय ही इसका उल्लेख कर दिया गया था और अनुसूची ग्यारह के अंतर्गत दो सौ तिरालीस से दो सौ तिरालीस का से ड़ा तक। और कौन सा भाग जिसमें पंचायतों का उल्लेख है? भाग नौ। आइए इसमें दिए गए विषयों को देखते हैं। कृषि विकास एवं विस्तार, भूमि विकास, भूमि सुधार लागू करना, भूमि संगठन, पशुपालन, मत्स्य उद्योग, लघु सिंचाई, वन विकास, लघु उद्योग जिसमें खाद्य उद्योग शामिल है, ग्रामीण विकास, पीने का पानी, खादी ग्राम कुटीर उद्योग, ईंधन, सड़क, पुल, यांत्रिक प्रशिक्षण, यांत्रिक शिक्षा, प्राथमिक प्राथमिक शिक्षा संबंधी विद्यालय, गरीबी उन्मूलन, वयस्क एवं बुजुर्ग शिक्षा, पुस्तकालय, बाजार, मेले, सांस्कृतिक कार्यक्रम, अस्पताल, प्राथमिक स्वास्थ्य, पारिवारिक समृद्धि, सामाजिक समृद्धि जिसमें विकलांग मानसिक समृद्धि शामिल करना, महिला एवं बाल विकास, समाज के कमजोर वर्गों, जो भी है आप इसे देख लीजिएगा। तो कितने विषय थे? अनुसूची ग्यारह में कुल उनतीस विषय दिए गए हैं। आइए अनुसूची बारह देखते हैं, जिसमें नगर पालिकाओं की शक्तियों का और उनकी जिम्मेदारियों का उल्लेख किया गया है। तो इसके लिए भाग कौन सा है? भाग नौ का। कौन सा भाग है? नौ का। और अनुच्छेद कौन सा है? दो सौ तिरालीस ता से दो सौ तिरालीस या छह तक। और एट प्लस फोर को हम क्या कह सकते हैं? ट्वेल्व। और वहाँ से कनेक्ट करेंगे सेवेंटी फोर, चौहत्तरवां संविधान संशोधन कब आया? उन्नीस सौ बानवे में। ग्यारहवां और बारहवां सेम तरह का टॉपिक है स्थानीय स्वशासन। ये नगरों में है और पंचायतें गांवों के लिए है। यहाँ पे कितने विषय दिए गए? अट्ठारह विषय दिए गए। 92 Constitutional Amendment या बान चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में आया। ये कैसे कनेक्ट कर सकते हैं आप?
Nine nine into two equal to eighteen आता है, नौ दूनी अट्ठारह आता है। तो इसे इस तरीके से अट्ठारह विषय। और पंचायतों के लिए कितने विषय? उनतीस विषय। आप याद कर सकते हैं। भाग मत भूलिएगा, खूब सवाल पूछा है, अनुच्छेद मत भूलिएगा। दो सौ तिरालीस त से दो सौ तिरालीस या छ तक कौन सा संविधान संशोधन? चौहत्तरवां संविधान संशोधन कितने विषय? अट्ठारह विषय। यहाँ पर क्या क्या चीज़ें दी गई हैं, आइए देखते हैं। नगरीय योजना, भूमि उपयोग का विनियमन, भवनों का निर्माण, आर्थिक एवं सामाजिक विकास योजना, सड़कें और पुल, घरेलू और औद्योगिक वाणिज्यिक प्रयोजन के लिए जल प्रदाय, अग्निशमन सेवाएँ, नगरीय वानिकी, जो पेड़ पौधे लगाए जाते हैं आपके गली मोहल्लों में, समाज के दुर्बल वर्गों के लिए विकलांग मानसिक गंदी वस्तुओं का सुधार, नगरीय निर्धनता, इस तरह के जो भी हैं, सौ गाड़ना, कब्रिस्तान, सौगा, ये सारी चीज़ें हैं। जन्म मरण सांख्यिकी, कांजी हाउस। आइए हम चलते हैं फाइनल रिवीजन की ओर। पहली अनुसूची नाम से याद करना जरूरी है ये बारहों अनुसूची क्रम से, क्योंकि ये मिलाने के लिए दे देता है। चार पॉइंट एक टाइप एक साइड देता है संख्या के रूप में, और दूसरी साइड दे देता है कि संबंधित डेटा दे देता है और उन्हें आपको मिलाना होता है। पहली अनुसूची नाम, सबसे पहली चीज़ नाम पूछी जाती है किसी से भी, तो पहली अनुसूची नाम, जिसमें उनतीस राज्य एवं सात केंद्र शासित प्रदेशों का उल्लेख किया गया है। दूसरी अनुसूची वेतन भत्ता पेंशन, जो भी संवैधानिक पदों पर बैठे हुए लोग हैं उनके वेतन भत्ते पेंशन का उल्लेख किया गया है। तीसरी अनुसूची शपथ, शपथ में वही सभी लोग किसको, राष्ट्रपति को छोड़ करके, राष्ट्रपति की शपथ का उल्लेख, शपथ या प्रतिज्ञान का उल्लेख अनुच्छेद साठ में किया गया है। चौथा, राज्यों का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व, कहाँ पर प्रतिनिधित्व, राज्यसभा में प्रतिनिधित्व, किसका, राज्यों का, किस राज्य से कितने सदस्य राज्यसभा में जाएँगे, ये इसका उल्लेख अनुसूची चार में है। पांचवें में अनुसूचित क्षेत्रों, पाँच और छः को मिला के आप पढ़ें, हमेशा आएगा। अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन तथा नियंत्रण, छठे में भी प्रशासन तथा नियंत्रण है, लेकिन असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम को खास तौर से इसने बोल दिया। सात स से सात स से शक्तियों का बंटवारा अनुसूची सात में है। तीन तरह की सूचियाँ हैं, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। संघ सूची में सत्तानवे विषय थे, आज की डेट में सौ विषय हैं। राज्य सूची में छाछठ विषय थे, आज की डेट में इकसठ विषय हैं। समवर्ती सूची में सैंतालीस थे, आज की डेट में बावन विषय हैं। और जो भी विषय इन तीनों में नहीं होगा, वो अवशिष्ट शक्तियों के रूप में केंद्र के पास जाता है। अवशिष्ट शक्तियाँ कनाडा से ली गई हैं, समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। और समवर्ती सूची के विषय पर अगर राज्य का नियम है और उसी पर केंद्र सरकार नियम बना देती है तो राज्य का नियम निष्प्रभावी हो जाता है। आठवें में आते हैं। आठवें में भाषा, संविधान लागू होते समय कुल चौदह भाषाओं का उल्लेख था। फिर तीन अलग अलग समयों में भाषाएँ जोड़ी गई। उन्नीस सौ सड़सठ में सिंधी जोड़ी गई। कौन से संविधान संशोधन? इक्कीसवें संविधान संशोधन द्वारा। फिर उसके बाद जोड़ी गई आपकी कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली। तीन भाषाएँ जोड़ी गई इकहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। और कब जोड़ी गई? उन्नीस सौ बानवे में। और उसके बाद मैथिली, संथाली, डोगरी, बोडो। मैथिली शरण गुप्त के नाम से याद कर लीजिए। मैथिली, संथाली, डोगरी, बोडो। ये कब जोड़ी गई? बानवेवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई 2003 में। कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली कब? इकहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। ठीक, आइए नौवीं अनुसूची भू सुधार या जमींदारी उन्मूलन से संबंधित थी। दसवीं अनुसूची ये प्रथम संविधान संशो नौवीं अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन द्वारा जोड़ी गई। दसवीं अनुसूची दल बदल संबंधी प्रावधान इसमें किया गया है। दस से दस, दस से दल बदल। बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी में लाई गई। और ग्यारहवीं अनुसूची तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज, इसमें कितने विषय दिए गए हैं? उनतीस विषय दिए गए हैं, उन्नीस सौ बानवे में आया। और बारहवीं अनुसूची चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे, इसमें अट्ठारह विषय दिए गए हैं। दैट्स ऑल फ्रेंड्स. अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, नहीं तो आपको ऐसे वीडियो आगे नहीं मिलेंगे। सब्सक्राइब करें ताकि आपको बेहतरीन वीडियो मिलते रहें। Thank you.